आखिर कौन है सिर्फ 20 साल के Sameer Rizvi, जिनका इस साल CSK के लिए खेलना लगभग तय हो चुका है। अब इस साल के ipl auction में जब CSK ने, यानी कि ipl इतिहास की one of the most successful team ने 8 करोड़ और 40 लाख लगाए, तो सभी के मन में एक सवाल आया कि आखिर इस खिलाड़ी में ऐसी क्या बात है। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ CSK ने इस खिलाड़ी पर दांव खेला, एक बिडिंग वॉर देखने को मिली CSK और गुजरात के बीच, जिसके बाद इस वॉर में आपको दिल्ली कैपिटल्स भी देखने को मिली, लेकिन इवेंचुअली चेन्नई सुपर किंग्स ने Sameer Rizvi को 8 करोड़ और 40 लाख में अपनी टीम में शामिल कर लिया। लेकिन इसके बाद भी आपको लग रहा होगा कि आखिर हम इतनी दावेदारी से कैसे कह सकते हैं कि इस साल जरूर खेलेंगे Sameer Rizvi. तो इसके लिए आपको एक बार उनके करियर पर नजर डालनी होगी। सबसे पहले अगर यूपी टी ट्वेंटी लीग की बात करें, जहां से इस खिलाड़ी को पहली बार पहचान मिली, कानपुर के लिए खेलते हुए Sameer Rizvi UP T twenty league के हाईएस्ट रन गेटर थे। इसके अलावा अपनी टीम के लिए सबसे ज्यादा छक्के भी इसी खिलाड़ी ने लगाए। और जब पहली बार ये खिलाड़ी डोमेस्टिक सर्किट में अपना पहला मैच खेलने पहुंचा तो उनको जो डेब्यू कैप मिली वो टीम इंडिया के अपने रिंकू सिंह से मिली। इसके बाद सभी खिलाड़ियों को पता चला कि आखिर Sameer Rizvi हैं कौन। इसके बाद Sameer Rizvi ने इस बात का खुलासा किया कि ipl auction से पहले 3 टीमों ने उन्हें ट्रायल्स के लिए बुलाया, जिसका मतलब साफ था कि Sameer Rizvi की जो सिक्स हिटिंग एबिलिटीज है उससे सभी ipl फ्रेंचाइज इंप्रेस थी। जिसके बाद ipl में उन पर एक बिडिंग वॉर देखने को मिली और इवेंचुअली CSK ने इस खिलाड़ी को अपनी टीम में शामिल किया। अब ऐसे में सवाल यह है कि चलिए मान लिया कि Sameer Rizvi के अंदर काफी ज्यादा टैलेंट है, लेकिन CSK की टीम में उनकी जगह कहां है? आप किसको हटाएंगे, किसको टीम से बाहर करेंगे, तब Sameer Rizvi की जगह बनाएंगे। तो देखिए, दो वजहों के चलते यह कहा जा सकता है कि Sameer Rizvi का इस साल खेलना तय हो चुका है। सबसे पहले पिछले साल के ipl के बाद CSK के अंबाती रायडू ने रिटायरमेंट लेने का एक फैसला कर लिया, जिसके बाद CSK को एक ऐसा विकल्प चाहिए था जो कि मिडल ऑर्डर में बड़े-बड़े शॉट्स खेल सके। इसके बाद अगर CSK के एक और अनुभवी खिलाड़ी अजिंक्य रहाणे की बात करें तो इस समय उनके भी सितारे जरा गर्दिश में नजर आते हैं। अब अगर मौजूदा रणजी सीजन की बात करें तो खेले गए 7 मुकाबलों में अजिंक्य रहाणे का जो एवरेज रहा है लोग लगभग 30 के आसपास रहा है। सिर्फ 130 रन वो बना पाए हैं। और इसके अलावा अगर नॉकआउट मुकाबलों की बात करें तो तमिलनाडु के अगेंस्ट सिर्फ 19 रन और बड़ौदा के अगेंस्ट सिर्फ 3 रन और 0 रन, ये थे अजिंक्य रहाणे के स्कोर जब नॉकआउट मैचों में मुंबई की टीम खेलने उतरी। जिससे एक बात तो साफ है कि CSK के दो मजबूत पिलर्स जो कि मिडिल ऑर्डर में CSK की जान माने जाते थे, वो इस साल एक खिलाड़ी तो जा चुका है और दूसरा खिलाड़ी भी पूरी तरह से आउट ऑफ फॉर्म है। जिसके बाद यह कहा जा सकता है कि अब Sameer Rizvi, जिनकी सिक्स हिटिंग एबिलिटीज से सारी फ्रेंचाइज इंप्रेस हुई थी, अब CSK को इस खिलाड़ी को अपनी टीम में शामिल करना ही पड़ेगा। क्योंकि आप CSK की बात करें तो ऐसा कौन सा खिलाड़ी आपको नजर आता है जो कि प्रूवन मैच विनर है, या कहें कि जिसको सिक्स हिटिंग एबिलिटी काफी ज्यादा स्ट्रांग है।
आप ऋतुराज गायकवाड़ की बात कर लीजिए, डेवन कॉनवे की बात कर लीजिए, मोइन अली की, रचिन रविंद्र की, या इवन अगर आप जडेजा की भी बात कर लीजिए, तो ये सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि शुरुआत में अपना समय लेते हैं और उसके बाद ही जाकर बड़े-बड़े शॉट्स खेलना शुरू करते हैं। सिर्फ एक शिवम दुबे आपको इस लाइनअप में नजर आते हैं जो कि शुरुआत से ही बड़े शॉट्स खेलने का दमखम रखते हैं और आते ही मैदान पर बड़े-बड़े शॉट्स खेलना शुरू कर सकते हैं। लेकिन इस लिस्ट में अब एक Sameer Rizvi का भी नाम शामिल हो चुका है जो कि अपनी सिक्स हिटिंग एबिलिटीज साबित कर चुके हैं यूपी टी ट्वेंटी लीग में, और हाल ही में खेली गई सीके नायडू ट्रॉफी में भी उन्होंने सौराष्ट्र के अगेंस्ट एक तिहरा शतक लगाया था। अब सभी चीजें इसी ओर इशारा करती हैं कि इस साल CSK के लिए Sameer Rizvi का खेलना लगभग तय हो चुका है। अब ऐसे में यूपी के इस 20 साल के खिलाड़ी को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।